हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है फ्रेंड्स आज हम मिल्क पाउडर पेड़ा बनाने जा रहे हैं जो घर में बड़ी आसानी से बन कर तयार हो जाते हैं तो सुरू करते हैं रेश्पी फ्रेंड्स मिल्क पाउडर पेड़ा बनाने के लिए हमने सबसे पहले लिया है यह मिल्क पाउडर यह 130 ग्राम है और अगर तॉलने की कोई चीज नहीं है तो आप इस कटोरी से नापके भी ले सकते हैं और हम लेंगे यह 60 ग्रम चीनी है और आप अपने साब से डाल सकते हैं गटा बड़ा भी सकते हैं और यह हमने लिया है आदा काटोरी मिल्क यह 140 एसपी एलाइची पाउदर और 1 टीबी एसपी एगी लिया है इसमें तो हम सबसे पहले इसमें डालेंगे गी के बाद इसमें दूट डाल देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे चीनी और हम डालेंगे इसमें अपना मिल्क पाउडर और सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे गैस को बाद में जलाएंगे अब हमने गैस जला ली है तो अब इसको लगातार चलाते ही रहेंगे क्यूंकि इसको चिपकने का बहुत डर रहता है यह थोड़ी देर में ही तैयार हो जाएगा तो आप लगातार चलाते रहें और जटपट आपके पेड़े बनकर तैयार हो जाएंगे इसी में हम डाल देते हैं इलाइची पाउडर देखिए यह अब इकठा होने लगा है तो अब यह तैयार है बनकर तो हम गैस को बन कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं 10-15 के बाद यह ठंडा हो जाएगा तो फिर पेड़े बनाना सुरू करेंगे फ्रेंट्स देखिए यह अब ठंडा हो चुका है तो हम अपने पेड़े बना लेते हैं इस तरीके से बनाना है और ऐसे करके रखते जाना है यह एक बन चुका है और ऐसे ही सारे बना लेते हैं प्रेंट्स देखिए यह बन कर तैयार है तो अब हम इनको सजा देते हैं पहले थोड़ा सा चांदी का बर्क लगाएंगे और आपके पास हो तो लगा सकते हैं नहीं तो कोई जरूरी भी नहीं है अब हम थोड़ी पिस्ते से सजा देते हैं अब तैयार है आपके मिल्क पाउडर पेडा अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं वीडियो कैसी लगी और इसी तरीकी की वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद